पूरा उत्तर भारत ठंड की चपेट में है पहारों पर हो रही बर्फ बारी के चलते पारा लगतार नीचे गिर रहा है मैदाने इलाकों में कोहरा चाया हुआ है जिससे यातायाद भी प्रभावित हो रहे हैं घने कोहरे के चलते कई ट्रेने और फ्लाइट सेवा प्रभावित हो रहे हैं बात दिल्ली की करे तो यहां आद्मियुम्तम तापमान 5 जगरी तो अधिक्तम तापमान 15 डिगरी सेल्सियर्स दर्ज किया गया है वहीं ठंड से ठिरूर रहे दिल्ली वालों को दोडी मार जेननी पल रही है QI के आकरों के अनुसार आज दिल्ली के लोधी रोड में एयर क्वालिटी इंडेक्स खराब स्रेनी में है लोधी रोड में पीम 2.5 का अस्तर 244 और पीम 10 का अस्तर 211 दर्ज किया गया है सफर के अनुसार 28 दिसंबर से इस साल के अंथ तक प्रदूशन गंभीर स्रेनी में बना रहेगा इस मौग की मोटी परच्छाई रहेगी इस मौग लगभग उसी तरह का होगा जैसा दिवाली के बाद देखने को मिला था बीते करीब एक हपते से दिल्ली की हवा सास लेने लायक नहीं है प्रदूशन का अस्तर बेहत खराब के टेगरी के बीच है इसे देखते हुए केंद्रियर प्रदूशन बोड ने सभी संबंधित सरकारी और नीजी एजेंसियों को अलर्ट पर रखा है इसके अलावा हॉट स्पोर्ट पर विशेज निगरानी रखने और प्रदूशन फैलाने वाले फैक्ट्रियों पर भी सकती से निपटने के आदेश दिये गए है वहीं हडियाना सरकार ने ठंड को देखते हुए घोशना की है कि गुरुबार को स्कूल बंद रहेंगे बता दे कि दिल्ली में साल 1997 के बाद से अब तक दिसंबर के महीने में सबसे लंबी ओधी वाले और बेहत ठंडे दिन रिकॉर्ट किये गए हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सेर करें और ऐसी तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल परियावरन पोस्ट को सब्सक्राइब करना ना भूले